22 के चुनाव नतीजों के बाद मायावती एक बार फिर सुर्खियों में आ गई हैं। इस बार वो चुनावी इतिहास में सबसे खराब प्रदर्शन को लेकर ट्रोल हो रही हैं। मायावती को बीजेपी की बी टीम बताया जा रहा है, जो मायावती उत्तर प्रदेश की राजनीति में सपा और बीजेपी के विकल्प के रूप में देखी जाती रही है। इस बार उनका केवल एक विधायक जीत पाया, उमाशंकर सिंह, जो जीते हैं, उनके बारे में कहा जा रहा है कि वो बीएसपी नहीं, बल्कि अपनी बदौलत जीते हैं। 2017 में बीजेपी की प्रचंड लहर में भी 22 प्रतिशत वोट हासिल करने वाली उनकी पार्टी इस बार मात्र बारह वोट ही जुटा पाई। ऐसे में बड़ा सवाल है कि क्या मायावती की दलित राजनीति का सूरज अस्त हो रहा है? हालाँकि उन्होंने अपने भाई आनंद कुमार और उनके बेटे आकाश को आगे किया है। आपको बता दें कि आजाद भारत के इतिहास में उन्नीस सौ सत्तानवे में पहली बार उत्तर प्रदेश में एक दलित अनुसूचित जाति की महिला मुख्यमंत्री सुश्री मायावती जी बनी। वो एक भारतीय राजनीतिज्ञ और चार बार उत्तर प्रदेश की मुख्यमंत्री रही। आपको बता दें कि उन्नीस सौ सत्तानवे और 2002 में भाजपा के समर्थन के साथ मुख्यमंत्री बनी थी। काशीराम की अगुवाई में समाज के दलित पिछड़े वर्ग के लिए सन उन्नीस सौ चौरासी में बहुजन समाज पार्टी की नींव रखी गई, जिसे मायावती ने यूपी के साथ ही अन्य राज्यों में फैलाया, जिसके प्रेरणा स्रोत बाबा साहेब अंबेडकर थे। उन्नीस सौ चौरासी के बाद इन्होंने उन्नीस सौ नवासी में पहली बार लोकसभा चुनाव में जीत हासिल की। इसी जीत के बाद मायावती जी लोगों के बीच लोकप्रिय हो गई और तभी से इन्हें सब बहन जी के नाम से जानने लगे। उत्तर प्रदेश में वर्ष 2007 में अपने दम पर पूर्ण ऐतिहासिक बहुमत प्राप्त कर 206 सीटों के साथ राज्य में अपनी एक मजबूत सरकार बनाई और चौथी बार मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ग्रहण की। आपको बता दें कि 2007 से 2012 के शासनकाल में बहन जी की सरकार रहने पर न सिर्फ विकास हुआ, पर्यटन को बढ़ावा मिला, बल्कि महिला सुरक्षा, भ्रष्टाचार पर रोक, गुंडों माफियों पर सख्ती जैसे कई कार्यक्रम काफी प्रभावी रहे। वर्ष 2012 के बाद अब तक के मायावती जी की सरकार फिर कभी न बन पाई, जिसके पीछे कई मुख्य पहलू हैं, जैसे कि सिर्फ दलितों, पिछड़ों के मुद्दों पर बात, ब्राह्मणों का समर्थन न मिलना, मुस्लिम वोट बैंक का भी अभाव। 2012 के बाद बसपा प्रमुख मायावती को 2017 के चुनाव में बुरी तरह हार का सामना करना पड़ा। वर्ष 2017 में अगर चुनाव परिणाम की बात करें तो भाजपा ने पिछड़े वर्ग पर एक छत्र कब्जा जमाते हुए उनके एनडीए गठबंधन ने 403 में से 306 विधानसभा सीटें जीती। हालाँकि बसपा को मात्र 22 प्रतिशत ही वोट मिले थे। बसपा को 19 सीटों पर संतोष करना पड़ा। उनके कई दिग्गज नेता पार्टी छोड़कर चले गए, जबकि इक्यासी सीटों पर उसकी जमानत जब्त हो गई थी। अपनी कमजोर स्थिति को देखकर 2019 में मायावती ने समाजवादी पार्टी से गठबंधन किया। गठबंधन से उन्हें फायदा भी हुआ और 10 सीट लोकसभा में जीती। 2017 में बहुजन समाज पार्टी में जहां विधानसभा में 19 विधायक जीत कर आए थे, उनकी संख्या सदन में बस एक ही रह गई है। हालाँकि बसपा राज्य चुनावों में कुल मतदान का 12.9 प्रतिशत वोट हासिल कर तीसरे सबसे ज्यादा वोट शेयर करने में सफल रही है।
नमस्कार, मैं हूँ देवकीनंदन मिश्रा।
आप देख रहे हैं public news TV. अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें। हां, एक बात और, हमारे इस चैनल को फॉलो करें, सब्सक्राइब करें, ताकि जैसे ही हम कोई नया वीडियो डालते हैं सबसे पहले आप तक वो पहुंचे।